नमस्कार बच्चों, this is Ram Bishnoi and you are watching Geography Guru. आज के इस एपिसोड में हम कंटिन्यू रखेंगे हमारा क्लास टेंथ हिस्ट्री का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर, Bharat me Rastravad, Nationalism in India. ये चैप्टर नो डाउट हमारे एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन हमारी पर्सनल लाइफ से भी जुड़ा हुआ है। जो हमारा आज है उसका कल है ये चैप्टर। हम जिस आज़ादी के साथ रह पा रहे हैं, जिस आज़ादी को हम महसूस करें, जिस आज़ादी के साथ हम जी पा रहे हैं, या फिर जिस खुली हवा में हम सांस ले पा रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि हमारे अपनों ने, हमारे अपने देशवासियों ने एक लंबा संघर्ष किया था ब्रिटिश सरकार के खिलाफ, तब जाकर के हमें ये आज़ादी मिल पाई है। तो संघर्ष में क्या हुआ था, किस प्रकार का संघर्ष किया गया था, उसका एक छोटा सा हिस्सा इस चैप्टर में दिया गया। बेसिकली ये चैप्टर 1915 से 1934 यानी कि 1915 से 1934 की कहानी है। अब तक हम 1915 से 1915 से लेकर के 1923 तक जो कुछ भी हुआ वो इस चैप्टर में पढ़ चुके हैं। आज हम इस चैप्टर के सेकंड पार्ट में डिस्कस करेंगे कि 1924 से लेकर के 1934 के बीच में हमारे देश में कौन-कौन सी प्रमुख घटनाएं हुई थी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक मिनट में हम रिकैप्चुलेट कर लेते हैं कि क्या-क्या पढ़ चुके हैं हम पहले पार्ट में। पहले पार्ट की हमने शुरुआत की थी, सबसे पहले नेशनलिज्म क्या होता है उसको समझने की कोशिश की थी, राष्ट्रवाद क्या होता है, देश के प्रति जो प्रेम है, प्यार है, लगाव है, समर्पण का भाव है, उसे हम राष्ट्रवाद कहते हैं। ओके, जो आपसी एकता का भाव है, जो आपसी भाईचारे का भाव है, उसे हम राष्ट्रवाद कहते हैं। इस चैप्टर की शुरुआत की थी हमने 1915 से। 1915 में गांधी जी Bharat लौटे थे दक्षिण अफ्रीका से और एक नए युग की शुरुआत हुई थी Bharat में। उसके बाद 1916 में सबसे महत्वपूर्ण घटना घटित हुई थी, 1916 की थी चंपारण आंदोलन, जो गांधी जी का Bharat में पहला आंदोलन था। फिर हम 1917 में आगे बढ़े थे। 1917 में हमने बात की थी खेड़ा आंदोलन की, जो गुजरात के खेड़ा जिले में हुए थे, वहां के किसानों के पक्ष में गांधी जी के द्वारा किया गया एक आंदोलन था। उसके बाद 1917 में हम आगे बढ़े थे, 1918 में हम आगे बढ़े थे। 1918 में दो इंपॉर्टेंट घटनाएं घटित हुई थी जिनके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। प्रथम विश्व युद्ध है उसका अंत हुआ था, उसके कई सारे प्रभाव पड़े थे Bharat के ऊपर, और उसके साथ साथ 1918 में अहमदाबाद आंदोलन हुआ था, वहां के मिल मजदूरों के पक्ष में गांधी जी ने अपना तीसरा आंदोलन किया था। ओके, उसके बाद हम 1919 में आगे बढ़े थे। 1919 में दो प्रमुख घटनाएं घटित हुई थी। रोलेट एक्ट लेकर के आई थी ब्रिटिश सरकार और जलियांवाला बाग कांड हुआ था, जलियांवाला बाग घटना थी वो घटित हुई थी 1919 में। 1920 में हमने 1920 में एक महत्वपूर्ण घटना घटित हुई थी, खिलाफत आंदोलन। खिलाफत आंदोलन क्यों हुआ था, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है जो हमने 1920 में डिस्कस किया था। उसके बाद 1920-21 में असहयोग आंदोलन की शुरुआत होती है, जिसके बारे में हमने डिस्कस किया। 1920-21 इसलिए कहते हैं क्योंकि 1920 में इसके बारे में डिसीजन लिया गया था दिसंबर में, और उसके बाद 1921 जैन से, जनवरी से इसकी शुरुआत होती है। उसके बाद 1922 में हम पहुंचे थे। 1922 में असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया गया था चौरी चौरा की घटना के कारण। चौरी चौरा नामक स्थान है यूपी में, पूर्वी यूपी में, गोरखपुर के पास। तो वहां पर एक पुलिस थाने को आग लगा दी जाती है, जिसमें 22 पुलिस वाले जिंदा जल करके मर जाते हैं। इस घटना के बाद गांधी जी उस आंदोलन को वापस ले लेते हैं। उसके बाद हम 1923 में आगे बढ़े थे। 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना होती है। यानी यहाँ तक का सफर हम इस चैप्टर में तय कर चुके हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आगे कौन-कौन सी प्रमुख घटनाएं घटित होती हैं। तो यहाँ पर 1923 के बाद 1924, 1925, 1926 कोई भी बड़ी घटनाएं घटित नहीं होती। क्यों नहीं होती? इसका कारण यह था कि गांधी जी ने जब असहयोग आंदोलन को वापस लिया तो उसके बाद उन्हें महसूस हुआ कि अभी जो भारतीय लोग हैं वो सत्याग्रह करने के लिए तैयार नहीं है, उन्हें ट्रेनिंग की आवश्यकता, उन्हें प्रशिक्षण की आवश्यकता है। इसलिए गांधी जी डिसाइड करते कि पूरे देश का भ्रमण किया जाए, पूरे देश के कोने-कोने में जाया जाए, वहां से लोगों से मिला जाए, उनको बताया जाए कि किस प्रकार से हमें एकजुट होकर के एक ही लक्ष्य के लिए प्रयास करना है, किस तरीके से हमें सत्याग्रह करना है, किस तरीके से हमें हिंसा का प्रयोग नहीं करना है। तो इसलिए इस दौरान कोई बड़ी घटनाएं घटित नहीं होती, बल्कि एक बड़े आंदोलन के लिए तैयारी चल रही होती है। लेकिन इस दौरान क्योंकि जो ब्रिटिश सरकार थी तो उन्हें भी पता था कि एक बड़े आंदोलन की तैयारी चल रही है, तो कुछ छोटी-छोटी घटनाएं घटित होती हैं। तो 1927 में हम यहाँ पर साइमन कमीशन की बात करेंगे, जो आपका 3 और 1 मार्क्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे। तो 1927 में साइमन कमीशन की नियुक्ति होती है। ओके, साइमन कमीशन है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारी इस NCERT बुक में दिया गया, इस चैप्टर में दिया गया। तो साइमन कमीशन की नियुक्ति कब होती है? 1927 में। ओके, इसमें जो 7 सदस्य थे, कितने थे? 7 सदस्य थे, और इसके अध्यक्ष थे सर जॉन साइमन। ओके, इसलिए इसको साइमन कमीशन कहा जाता है। तो इसकी नियुक्ति कब होती है? 1927 में, और ये Bharat आता है 1928 में। ओके, ये साइमन कमीशन है, क्यों आता है? एक तरीके से भारतीयों को लॉलीपॉप देने के लिए कि भारतीय लोग हैं वो तैयारी करें बड़े आंदोलन की, तो चलिए उनको कुछ घुमा दिया जाए, उनको उस आंदोलन की हवा निकाल दी जाए। तो एक तरीके से भारतीयों को उल्लू बनाने के लिए इस इस कमीशन की नियुक्ति की जाती है। कब की जाती है? 1927 में। इसके अध्यक्ष सर जॉन साइमन थे, इसलिए इसको साइमन कमीशन कहा जाता है। इसमें 7 सदस्य थे और ये 1928 में Bharat आता है। अब बात आती है कि क्यों आता है, क्यों नियुक्ति की गई थी। ये Bharat के जो संवैधानिक प्रणाली है उसके कामकाज को देखने और परिवर्तनों को लेकर के कुछ सुझाव देने के लिए नियुक्त किया गया था। यानी कि Bharat में जो 1919 में कुछ सुधार करने की एक तरीके से दिखावा किया था। ओके, Bharat सरकार अधिनियम लागू किया गया था 1919 में, तो उसके तहत जैसे चुनाव करवाए जाएंगे, हालांकि वो सिर्फ दिखावे के लिए थे क्योंकि शक्तियां दी नहीं गई थी। तो जो भी संवैधानिक प्रावधान थे उनको देखने के लिए और नए सुझाव देने के लिए इस कमीशन की नियुक्ति की गई थी। ओके, तो ये कब नियुक्त होता है? 1927 में। कितने सदस्य होते हैं? 7 सदस्य होते हैं। अध्यक्ष कौन होता है? सर जॉन साइमन होता है। कब Bharat आता है? 1928 में आता है। क्यों आता है? Bharat में प्रशासनिक सुधारों के संबंध में सुझाव देने के लिए। ओके, Bharat में जो प्रशासन था, शासन था, उसके संबंध में क्या-क्या सुधार किए जा सकते हैं उसके बारे में सुझाव देने के लिए इसको नियुक्त किया जाता है। लेकिन जब ये साइमन कमीशन Bharat आता है तो इसका स्वागत होता है साइमन गो बैक।
साइमन वापस जाओ नारों के साथ और काले झंडे इसको दिखाए जाते हैं। इसका कारण क्या था कि ऐसा स्वागत क्यों होता है? तो इसका कारण ये था कि इस आयोग में एक भी भारतीय सदस्य नहीं था। सभी कौन थे? गोरे थे, ब्रिटिश थे। तो भारतीयों को इस बात की तो बिल्कुल समझ थी कि अगर वो ब्रिटिश आ रहे हैं तो क्या खाक वो सुझाव देंगे, कुछ नहीं देने वाले, हमें कुछ नहीं देंगे, सिर्फ ये घुमा करके जा रहे हैं। ओके, तो इसलिए उसका जब Bharat पहुंचा साइमन कमीशन तो उसका स्वागत किया गया, साइमन गो बैक साइमन, या फिर काले झंडे दिखाए गए। इसमें कांग्रेस, मुस्लिम लीग यानी जितने भी बड़े राजनीतिक दल थे उन्होंने इन प्रदर्शनों में भाग लिया। पूरे देश में साइमन कमीशन के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया था। तो यहाँ पर आपके वन मार्क्स के क्वेश्चन बनेंगे, साइमन कमीशन Bharat कब आया, कब इसकी नियुक्ति हुई, क्यों आया, या फिर आपका थ्री मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है कि साइमन कमीशन का स्वागत कैसे किया गया था और क्यों किया गया था। ओके, तो ये हुआ 1927 और 1928 की घटनाएं घटित हुई। उसके बाद उन्नीस सौ उनतीस में चलते हैं, यानी कि उन्नीस सौ सत्ताईस में हम साइमन कमीशन की नियुक्ति हुई, उन्नीस सौ अट्ठाईस में साइमन कमीशन Bharat आता है। उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठाईस में एक और छोटी सी घटना घटित होती है जो मैं आपको बता दूं कि उन्नीस सौ अट्ठाईस में नेहरू रिपोर्ट भी पब्लिश होती है। नेहरू रिपोर्ट, नेहरू रिपोर्ट को हम Bharat का पहला संविधान कहते हैं जिन्होंने भारतीयों ने बनाया था। ओके, जो Bharat का संविधान बाद में जब तैयार हुआ तो बहुत बड़ा हिस्सा वहां से भी लिया गया। तो वो क्यों बनाया गया था, उसको नेहरू रिपोर्ट क्यों कहते हैं? क्योंकि उस वक्त जो वायसराय थे उन्होंने चुनौती दी भारतीयों को कि मान लीजिए आपको शासन दे देते हैं, आपसे चलाया ही नहीं जाएगा, कि आप तो अनपढ़ हो, आप तो गंवार हो। तो इसको कांग्रेस पार्टी है इस चैलेंज को एक्सेप्ट करती है और मोतीलाल नेहरू और कुछ कांग्रेस के सदस्य मिलकर के एक संविधान तैयार करते हैं जिसको नेहरू रिपोर्ट कहा जाता है। ओके, वो उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुआ था। हालांकि उसकी आपके NCERT बुक में इतनी डिटेल नहीं दी गई, लेकिन क्योंकि उन्नीस सौ अट्ठाईस की एक महत्वपूर्ण घटना है तो हमें पता होना चाहिए। उसके बाद उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में कांग्रेस का सेशन होता है, सत्र होता है, अधिवेशन होता है। ओके, अब ये अधिवेशन क्या होता है और उस वक्त क्यों होता है, तो इसकी हम बता दें कि कांग्रेस पार्टी की स्थापना अठारह सौ पिचासी में हुई थी, अठारह सौ पचासी में हुई थी, सबको पता है। हर वर्ष कांग्रेस पार्टी का एक अधिवेशन होता था। ओके, एक तरीके से मीटिंग कह लीजिए। कब हुआ करता था? ज़्यादातर ये दिसंबर में होता था, लेकिन कई बार जब इमरजेंसी हालात होती थी तो पहले भी हो सकता था। ओके, तो दिसंबर में, दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का एक महत्वपूर्ण अधिवेशन हुआ। कहाँ हुआ? लाहौर में हुआ। यह अधिवेशन ऐतिहासिक था। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि लाहौर अधिवेशन जो कांग्रेस पार्टी का था वो ऐतिहासिक था, हिस्टोरिकल था, तीन कारणों से इंपॉर्टेंट था। तो यहाँ पर हमारा जो एग्जाम के अकॉर्डिंग क्वेश्चन बनता है कि लाहौर अधिवेशन को ऐतिहासिक अधिवेशन कहा जाता है क्यों, कारण बताने हमें। तो ये तीन कारणों से ये ऐतिहासिक अधिवेशन रहा था। पहला कि सबसे पहले पहली बार एक युवा नेता पंडित जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बने थे। यानी उससे पहले क्या था कि केवल बुजुर्ग जो थे वही, यानी कि जो एज्ड पर्सन थे जिनकी उम्र काफ़ी ज़्यादा होती थी, वही कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बनते थे। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ कि एक युवा नेता है वो कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष बना था, पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो इसके कारण ये जो अधिवेशन था वो थोड़ा अलग था। इसका दूसरा कारण था कि दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में लाहौर कांग्रेस में, यानी लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया था। यानी पहली बार हुआ था। उससे पहले हम क्या डिमांड कर रहे थे? स्वराज की। असहयोग आंदोलन में हमारा मुख्य डिमांड क्या थी, उद्देश्य क्या था? स्वराज की प्राप्ति करना। स्वराज का अर्थ था कि हमें कुछ अधिकार मिल जाए, ओके, लोकल लेवल पर हमें गवर्नमेंट चलाने का अधिकार मिल जाए। अंग्रेजों को भगाने का टारगेट नहीं था उस वक्त। लेकिन उन्नीस सौ उनतीस में जो दिसंबर में कांग्रेस पार्टी का सेशन हुआ था, उस सेशन में हमने पूर्ण स्वराज की मांग की, उसका प्रस्ताव पारित किया। यानी अब अंग्रेजों को बोरिया बिस्तर लेकर के जाना ही पड़ेगा, उससे कम में हम नहीं मानने वाले। ओके, तो ये एक महत्वपूर्ण कदम था, तो इसलिए भी इस अधिवेशन को क्या माना जाता है? ऐतिहासिक माना जाता है। ओके, उसके बाद तीसरा जो बड़ा कारण था जिसके कारण इस अधिवेशन को ऐतिहासिक कहा जाता है कि यहाँ पर घोषित किया गया, यानी कि एक और प्रस्ताव पारित किया गया कि यदि ब्रिटिश सरकार है वो जल्दी हमें स्वशासन नहीं देती है, यानी कि हमें कुछ अधिकार नहीं देती है, हमें कुछ शक्तियां नहीं देती है, तो 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाएगा और जब तक वास्तविक आज़ादी नहीं मिल जाती तब तक हम इसको मनाते रहेंगे। ओके, तो तीन कारण थे। ये तीसरा बड़ा भी इंपॉर्टेंट कारण था कि हमने दिसंबर में डिसाइड किया, एक मांग रखी कि या तो हमें कुछ शक्तियां दे दी जाए, कुछ अधिकार दे दिया जाए, अगर नहीं दिया जाएगा तो हर वर्ष हम 26 जनवरी को, 26 जनवरी 1930 से हर वर्ष हम इस दिन को आज़ादी दिवस के रूप में मनाएंगे जब तक हमें एक्चुअल में आज़ादी नहीं मिल पाती। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डिसीजन था क्योंकि जब तक हमें आज़ादी नहीं मिली ये डे एक तरीके से जोश भरता था, नई प्लानिंग की जाती थी कि इस बार हमें क्या करना है, किस तरीके से अंग्रेजों को बाहर निकालना है। तो ये तीन बड़े डिसीजन लिए गए थे लाहौर अधिवेशन में, इसके कारण इसको ऐतिहासिक कहा जाता है। पहला कारण कि पहली बार कोई एक युवा नेता कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष बना था। दूसरा इंपॉर्टेंट कारण था कि इस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया। तीसरा महत्वपूर्ण था कि इस अधिवेशन में यह भी प्रस्ताव पारित किया गया कि जब तक हमें वास्तव में आज़ादी नहीं मिल जाती तब तक हम 26 जनवरी को हर वर्ष स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाएंगे। ओके, ये जो 26 जनवरी है इसी दिन हमने संविधान लागू किया था जब हम आज़ाद हो गए थे। ओके, क्यों लागू किया था? ताकि इस दिन को हम हमेशा याद रखें, क्योंकि इस दिन का एक महत्वपूर्ण योगदान था हमारी आज़ादी में। ओके, तो ये हो गया हमारा कि लाहौर अधिवेशन कब हुआ और उसको ऐतिहासिक क्यों कहा जाता है। तो यहाँ पर हम उन्नीस सौ उनतीस में चल रहे हैं। उन्नीस सौ उनतीस में एक और महत्वपूर्ण घटना घटित हुई, वो थी आर्थिक महामंदी की शुरुआत। Okay, world wide economic depression या फिर वर्ल्ड वाइड आर्थिक महामंदी थी जो उन्नीस सौ उनतीस से 1933 तक रहती है।
और ये विश्वव्यापी थी, यानी कि ऐसा नहीं कि सिर्फ Bharat में ही आर्थिक महामंदी आई थी, बल्कि सभी देशों में, जैसा कि हम नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हैं, जर्मनी भी इससे प्रभावित हुई थी। इसकी शुरुआत ही जो सुपर पावर कंट्री थी अमेरिका से हुई थी। ओके, ब्रिटेन, फ्रांस सभी इसकी चपेट में आए थे। तो यहाँ हमारे लिए जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से टॉपिक दिया गया और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि आर्थिक महामंदी जो आई थी उसके Bharat के ऊपर क्या प्रभाव पड़े। वैसे किसी भी देश के ऊपर इसके जो प्रभाव थे वो एक जैसे थे। जब मंदी आएगी तो जो होगा वो सब देशों में एक जैसा होगा। तो इसके क्या प्रभाव पड़े? पहला कि 1930 में 1930 के आसपास कृषि जो फसलें थी उनकी कीमतें गिरनी शुरुआत हो गई थी, यानी कि कीमतें हैं वो कम होनी शुरू हो गई थी और बाद में उन फसलों की कहीं पर मांग भी नहीं रही। यानी Bharat की अर्थव्यवस्था के लिए बड़ा झटका था, क्योंकि उस वक्त जो जितनी भी अर्थव्यवस्था थी वो किसके ऊपर टिकी हुई थी? खेती के ऊपर। इंडस्ट्रीज तो थी ही नहीं, कच्चा माल ही हम प्रोड्यूस करते थे। तो यहाँ पर कीमतें हैं वो ढह जाती है, इसके कारण Bharat की अर्थव्यवस्था बिल्कुल चौपट हो जाती है। विशेष तौर पर जो गाँव में, क्योंकि उस वक्त तो लगभग ये मान के चलिए कि 80% जो इंडियंस थे वो गाँव में ही रहते थे, तो वो अर्थव्यवस्था वो गड़बड़ हो जाती है। दूसरा प्रभाव पड़ा कि कृषि वस्तुओं की मांग में गिरावट आ गई, क्योंकि जो पैदावार थी तो उसकी विदेशों में भी मांग कम हो गई, तो उसकी लोगों की आय कम हो गई, उसके कारण भी मांग कम हो गई, तो कृषि वस्तुओं की मांग में भी गिरावट आ गई। जैसे जो कारखानों वगैरह में कच्चे माल के तौर पे जाता था तो वो भी जाना बंद हो गया। तीसरा, किसानों के लिए अपनी फसल बेचना और जो लगान था उसका भुगतान करना बड़ा मुश्किल हो गया, यानी कि फसल बेचना भी मुश्किल हो गया, और अगर फसल नहीं बिकेगी और कीमतें कम हो गई थी तो लगान कैसे चुटा चुकाते वो, तो ये दिक्कत आई। यानी कि जो पहले तीन पॉइंट है वो किससे, कृषि और किसान से संबंधित है कि कृषि जो फसलें थी उनकी कीमतें कम होगी, कृषि फसलों की या कृषि वस्तुओं की डिमांड कम होगी और किसानों की आय कम होगी, उनके लगान चुकाना भी मुश्किल हो गया। पूरा देश आर्थिक संकट में आ गया था, क्योंकि Bharat की अर्थव्यवस्था कृषि पर ही आधारित थी उस वक्त। साथ साथ बेरोजगारी बढ़ी, क्योंकि इस दौरान काफ़ी बड़ी संख्या में कारखाने थे वो बंद हो गए, जो लोग कारखानों में लगे थे वो बेकार हो गए। दूसरा ये भी था व्यापार में लगे थे, व्यापार चौपट हो गया तो वो भी बेरोजगार हो गए। कृषि में भी ऐसा ही कुछ हालात रहे, तो इसके कारण Bharat में बेरोजगारी बढ़ी। साथ साथ आय कम होने के कारण और बेरोजगारी बढ़ने के कारण इस दौरान Bharat में गरीबी में भी वृद्धि होती है, यानी कि बहुत सारे लोग हैं जो मिडिल क्लास हम कह सकते हैं कि कुछ बेहतर स्थिति में थे, उनके हालात भी खराब हो गए। साथ साथ व्यापार, व्यापारी और उनका व्यापार दोनों ठप हो गए, यानी कि व्यापारी भी बर्बाद हो गए और उनका व्यापार था वो ठप हो गया। इस दौरान बड़े बड़े कारखाने थे उनको बंद करना पड़ा, क्योंकि किसी भी प्रकार की जब आय कम होगी तो मांग कम हो चुकी थी, तो व्यापार भी चौपट हो चुका था और इसके कारण बड़े बड़े कारखाने थे उनको बंद करना पड़ा।
और एक जो हम कह सकते हैं इसका पॉजिटिव जो प्रभाव रहा, पॉजिटिव प्रभाव ये रहा, सकारात्मक प्रभाव, कि राष्ट्रीय आंदोलन जो था हमारा उसको बल मिला इसे, क्योंकि लोगों को लगा कि ये सारी समस्याएं, क्योंकि उस वक्त ऐसा नहीं था कि समझ पाएं कि एक वैश्विक आर्थिक महामंदी, लोगों को लगा कि हमारी जितनी भी समस्या बढ़ रही है, बेरोजगारी हो, चाहे वो गरीबी की समस्या हो, चाहे वो महंगाई की समस्या हो, उनको लगा कि ये ब्रिटिश सरकार के कारण बढ़ रही है। ओके, तो इसमें अगर आपका ये क्वेश्चन पूछा जाता था, आपको कॉमन से पॉइंट्स लिखने कि मंदी आती है तो क्या होता है, तो इस आर्थिक महामंदी के कारण कृषि फसलों की कीमतें कम हो जाती है, किसानों की आय कम हो जाती है, किसानों के लिए लगान चुकाना मुश्किल हो जाता है और व्यापार ठप हो जाता है, व्यापारी है वो बर्बाद हो जाते हैं, बेरोजगारी बढ़ जाती है, गरीबी बढ़ जाती है, ओके, बड़े-बड़े कारखाने बंद हो जाते हैं और इससे राष्ट्रीय आंदोलन को एक सहारा मिलता है। लोगों को, लोग एकजुट हो जाते हैं कि अंग्रेजों को बाहर भगाना है, उन्हें लगता है कि सारी समस्या का जड़ यही अंग्रेज है। ओके, तो ये था उन्नीस सौ उनतीस में दो बड़ी घटनाएं हमने पढ़ी। पहला लाहौर अधिवेशन हुआ और इसी वक्त आर्थिक महामंदी की शुरुआत हुई जिसने पूरे विश्व को हिला करके रख दिया था। उसके बाद हम 1930 में चलेंगे, 1930 में। तो यहाँ पे हम एक साथ ही कर लेते हैं। 1930, 31 और 32 में तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुए थे, गोल मेज सम्मेलन। गोल मेज यानी आप सही समझ रहे हो, गोल मेज था, उसके चारों तरफ बैठ करके मीटिंग हो रही थी, तो उसको गोल मेज सम्मेलन या राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कहा गया। तो ये तीन हुई थी, 1930, 1931, 1932। तो हमें याद रखना है कि कब कब हुई, 1930, 31 और 32। तो ये गोलमेज सम्मेलन थे, ये किस लिए हुए? ये भी उसी लिए हुए थे कि भारत की तरफ से, कांग्रेस पार्टी की तरफ से, गांधी जी की तरफ से एक बड़े आंदोलन की तैयारी चल रही थी। तो उन्हें लगा कि बैठ करके बात करते हैं ना, और बैठ करके कहाँ बात करते हैं, इंग्लैंड में बात करते हैं, क्योंकि उस वक्त ऐसा नहीं था कि चुटकियों में वहाँ जाया जा सके। उन्हें लगा कि बड़े नेता अगर वहाँ पहुँच जाएंगे तो दो चार साल तो इससे निकल ही जाएंगे, तब तक सारा मामला जो तैयारी है वो ठंडी हो जाएगी। तो गोलमेज सम्मेलन है उसका आयोजन किया जाता है। तो लॉर्ड इरविन जो उस वक्त भारत के वायसराय थे, उन्होंने भविष्य में भारत के लिए प्रभुत्व की स्थिति के लिए एक अस्पष्ट प्रस्ताव की घोषणा की और भविष्य की संविधान चर्चा के लिए गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया। तो यहाँ से क्या कि ब्रिटिश सरकार ने गोलमेज सम्मेलन के आयोजन का प्रस्ताव रखा कि हम चर्चा करेंगे कि भारत को जब आज़ादी दी जाएगी तो उसका संविधान कैसा हो। हालांकि आज़ादी के बारे में कुछ नहीं सोचा जा रहा था, लेकिन एक तरीके से घुमाने की बात थी। तो उन्नीस सौ उनतीस में घोषणा की जाती है कि भविष्य में भारतीय सरकार को, चुनी हुई सरकार को कुछ शक्तियां दी जाएगी और इसके लिए संविधान पर चर्चा करने के लिए गोलमेज सम्मेलन आयोजित किए जाएंगे। तो तीन गोलमेज सम्मेलन होते हैं, कहाँ होते हैं? लंदन में होते हैं। तीन गोलमेज सम्मेलन होते हैं, 1930, 1931 और 1932। कांग्रेस पार्टी पहले गोलमेज सम्मेलन का बॉयकॉट करती है, बहिष्कार करती है, नहीं जाते हैं।
दूसरे गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी भाग लेने के लिए जाते हैं, हालांकि बात नहीं बनती क्योंकि वास्तव में कोई इंटेंशन था ही नहीं अंग्रेजी सरकार का कि भारतीयों को कुछ दिया जाए। 1932 का जो तीसरा होता है उसका भी कांग्रेस पार्टी बॉयकॉट करती है क्योंकि उन्हें पता चल चुका था कि ये सिर्फ दिखावा है और कुछ नहीं है। Bharat के केवल एक नेता थे जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, वो थे B R Ambedkar, doctor B R Ambedkar, क्योंकि वो वहीं थे तो उन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन Bharat भाग लिया था। इसके अलावा Bharat के जितने भी प्रमुख राजनीतिक दल थे उन्होंने इसमें से एक ही सम्मेलन में भाग लिया था, बाकी सभी का बॉयकॉट किया गया था। तो यहाँ आपका वन मार्क्स का क्वेश्चन ही बन सकता है कि गोलमेज सम्मेलन पहला कब हुआ, दूसरा कब हुआ, तीसरा कब हुआ, गांधी जी ने कौन से में भाग लिया, कहाँ हुए, लाइक that. Okay, तो यहाँ हम गोलमेज सम्मेलन की एक साथ बात कर चुके हैं। उसके बाद हम 1930 में ही रहेंगे। 1930 में बहुत बड़ी घटना घटित हुई थी, वो था दांडी मार्च या फिर नमक मार्च, और साथ ही साथ सविनय अवज्ञा आंदोलन की भी शुरुआत हुई थी। ओके, दो बड़े आंदोलन इस चैप्टर में दिए गए। पहला असहयोग आंदोलन था और उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन। असहयोग आंदोलन अपने समय का सबसे बड़ा आंदोलन था, उससे भी कहीं बड़ा आंदोलन हुआ था सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो चलिए सबसे पहले हम नमक मार्च की बात करते हैं। नमक मार्च क्या था उसको समझने से पहले ये थोड़ा समझ लेते हैं कि नमक ही क्यों। गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत करने के लिए नमक को चुना कि हम नमक कानून तोड़ेंगे और उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत होगी। यानी जैसे हम रिबन काटते हैं ना किसी चीज़ का उद्घाटन करने के लिए, ऐसा होता है, तो वैसे ही वो नमक बनाना एक तरीके से रिबन काटा गया था कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हो गई है। तो गांधी जी ने नमक क्यों चुना, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके बोर्ड एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, तो मैंने यहाँ पर उसी के अकॉर्डिंग दे दिया कि महात्मा गांधी ने नमक को एक शक्तिशाली प्रतीक पाया जो राष्ट्र को एकजुट कर सकता था। गांधी जी को लगा कि नमक एक ऐसी चीज़ है जो हर कोई प्रयोग में लेके आता है, इसमें चाहे वो उत्तर भारतीय हो, दक्षिण भारतीय हो, पूर्व भारतीय हो, पश्चिमी भारतीय हो, किसी भी भाषा को बोलने वाला हो, किसी भी कल्चर का हो, वो सभी नमक को प्रयोग करते हैं। तो गांधी जी को लगा कि एक ऐसा शक्तिशाली प्रतीक है जिससे पूरे देश को एकजुट कर सकते हैं। दूसरा, गांधी जी को लगा कि अमीर हो, गरीब हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, कोई भी हो, सभी नमक का प्रयोग करते हैं। तीसरा ये था कि ये भोजन की सबसे आवश्यक वस्तुओं में से एक था। इसके ऊपर जब अंग्रेजों ने कर लगा दिया तो गांधी जी को लगा कि ये तो हद ही हो गई, मतलब नमक को भी नहीं छोड़ा, उसके ऊपर भी टैक्स लगा दिया, यानी वो भी हम नहीं बना सकते। तो इसलिए गांधी जी ने सोच समझ करके नमक को चुना कि नमक के साथ हम सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत करेंगे। ओके, तो ये आपका बनेगा थ्री मार्क्स के लिए क्वेश्चन बन सकता है कि गांधी जी ने नमक को क्यों चुना। उसके बाद जो शुरुआत होती है दांडी मार्च या नमक मार्च की, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि ये दांडी मार्च या नमक मार्च क्या था। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत होती है वो दांडी मार्च से होती है। ओके, नमक मार्च इसलिए कहते हैं इसको क्योंकि इसमें नमक बना करके कानून को तोड़ा गया था। दांडी मार्च इसलिए कहते हैं क्योंकि दांडी तक, दांडी एक तटीय शहर है गुजरात का, तो वहां तक पैदल मार्च किया गया था, इसलिए इसको दांडी मार्च या फिर नमक मार्च कहा जाता है। नमक पर कर जो लगाए गए थे। नमक पर कर और उसके उत्पादन पर सरकारी जो एकाधिकार था, सरकारी एकाधिकार का मतलब ये कि सरकार के अलावा कोई कानून, कोई भी नमक नहीं बना सकते थे, ऐसा कानून बना दिया गया था। तो महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरुआत करने का मन बनाया कि जब लगा कि अब तो हद ही हो गई है, मतलब नमक के ऊपर भी टैक्स लगा दिया, मतलब ये तो सिर्फ पैसा ही लूटना चाहते हैं, तो तब गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरुआत करने का मन बनाया। महात्मा गांधी ने अपने विश्वसनीय जो स्वयंसेवक थे, जो उनके खास विशेष जो उनके स्वयंसेवक थे, उनके साथ, यानी कि कितने थे, 78 लोगों के साथ नमक मार्च की शुरुआत की। कहाँ से की? अपने गुजरात में साबरमती आश्रम से, यानी कि साबरमती आश्रम से जो तटीय शहर है दांडी, वहाँ तक उन्होंने पैदल मार्च किया। ये जो यात्रा थी 240 मील की दूरी थी कुल, और प्रतिदिन 10 मील वो पैदल चले थे, यानी कि 24 दिनों की एक टोटल यात्रा थी। तो नमक पर कर लगाने की बात से नाराज होकर के गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरुआत करने की योजना बनाई। उन्होंने शुरुआत की थी अपने अठहत्तर, सेवेंटी एट अनुयायियों के साथ इसकी शुरुआत की थी, लेकिन जैसे जैसे वो आगे बढ़े लाखों हजारों की संख्या में लोग उनके साथ जुड़ते गए। ये जो नमक मार्च था या दांडी मार्च था, इसकी शुरुआत साबरमती आश्रम से चल करके दांडी तक ये यात्रा जाती है। कुल दूरी 240 मील की थी, प्रतिदिन 10 मील की यात्रा की गई। कुल यात्रा जो थी वो 24 दिनों में पूरी की गई थी। ओके, तो ये नमक मार्च था। अब वहाँ देखिए कि उसमें होता क्या कि 6 अप्रैल को गांधी जी पहुँचते हैं दांडी। ठीक है, 6 अप्रैल को 24 दिनों के बाद कहाँ पहुँचाते हैं? दांडी एक कोस्टल टाउन है, तटीय इलाका है। जैसे कि अगर हम गुजरात की बात करें, थोड़ा सा मैप बनाने की कोशिश करें तो लगभग यहाँ पर दांडी है और यहाँ पर साबरमती आश्रम है। तो यहाँ तक का जो रास्ता था वो तय किया गया था, बिल्कुल तटीय इलाका है। ओके, तो यहाँ तक का जो रास्ता था वो तय किया गया था और 6 अप्रैल को गांधी जी वो दांडी पहुँच जाते हैं और समुद्र के पानी को उबालकर नमक का निर्माण करते हैं। ओके, क्योंकि नमक बनाना उस वक्त कानून के खिलाफ था, तो उन्होंने नमक, समुद्र के पानी को बॉयल किया, उबाला, नमक बनाया। इस तरीके से उन्होंने औपचारिक तौर पर नमक कानून को तोड़ा था। ओके, और ये सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत थी। अब यहाँ से शुरुआत होती है सविनय अवज्ञा आंदोलन की। तो ये अलग से क्वेश्चन बनेगा, दांडी मार्च के बारे में आप क्या जानते हो या नमक मार्च के बारे में आप क्या जानते हो। तो ये हमारे 5 पॉइंट्स हो जाते हैं, जिसमें आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन भी बन जाता है। लेकिन ये अगर क्वेश्चन आपका पूछा जाता है तो मैक्सिमम 3 मार्क्स का ही पूछा जा सकता है कि दांडी मार्च के बारे में आप क्या जानते हो। ओके, तो यहाँ पर सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत होती है। सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या था? जैसे असहयोग आंदोलन जो था उसमें बात की गई थी कि अंग्रेजों का सहयोग नहीं करना है। ओके, सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय मतलब हाथ जोड़कर और अवज्ञा मतलब बात ना मानना। ओके, ये आंदोलन थोड़ा सा उससे नेक्स्ट लेवल का था। जैसे गेम में होता है ना नेक्स्ट लेवल, तो ये नेक्स्ट लेवल का था। यहाँ पे गांधी जी ने कहा कि अंग्रेज है वो हमारे देश में हमारे ऊपर हुक्म नहीं चला सकते, हम उनके कानूनों को नहीं मानते।
ओके, तो उन्होंने भारतीयों के लिए एक तरीके से उन्होंने अनुग्रह किया कि जो भी ऐसे कानून है, काले कानून है, उनका हम पालन नहीं करेंगे, अगर वो जेल में डालते हैं तो हमें डाल दें। तो ये सविनय अवज्ञा आंदोलन का एक अलग लेवल था जिसमें कानूनों को तोड़ने के लिए गांधी जी ने कहा था, लेकिन हिंसा का सहारा इसमें भी लेने की मनाही की थी। तो चलिए हम सविनय अवज्ञा आंदोलन को देखते हैं। हालांकि इसमें कुछ नया नहीं था, जिस प्रकार की घटनाएं घटित हुई थी जो असहयोग आंदोलन में, वैसा ही कुछ इस सविनय अवज्ञा आंदोलन में होता। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब होती है? 1930 में होती है। देश इस दौरान कौन कौन सी घटनाएं घटित होती है कि देश के विभिन्न हिस्सों में हजारों लोगों ने नमक कानून को तोड़ा, यानी कि नमक का निर्माण किया और सरकारी नमक कारखानों के सामने प्रदर्शन किया। क्योंकि इसकी शुरुआत नमक कानून के साथ हुई थी, नमक कानून को तोड़ करके हुई थी, तो देश के अलग अलग हिस्सों में हजारों की संख्या में जो लोग थे उन्होंने नमक बनाया, नमक कानून को तोड़ा और जहां पर भी नमक के कारखाने थे उनके सामने प्रदर्शन किया। यानी इसके साथ शुरुआत हुई थी क्योंकि नमक एक इम्पोर्टेंट भाग था इसका। जैसे जैसे ये आंदोलन फैलता गया, धीरे धीरे ये आंदोलन फैलता गया, तो इसमें बाकी चीज़ें भी शामिल हो जाती है, जैसे विदेशी कपड़ों में उनका बहिष्कार किया गया, शराब की दुकानों को बंद कर दिया गया, किसानों ने कर देने से मना कर दिया, गांव के जो अधिकारी थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया, कई स्थानों पर जो जंगल के लोग थे, आदिवासी लोग थे, उन्होंने वन कानूनों का उल्लंघन कर दिया कि हम वन कानून नहीं मानते। ओके, लकड़ी और चढ़ने वाले जो मवेशियों को इकट्ठा करने के लिए आरक्षित वनों में उन्होंने जाना शुरू कर दिया, यानी कि पशुओं को चराने के लिए और लकड़ी इकट्ठा करने के लिए आरक्षित वन जिनमें जाने की मनाही थी वहां जाना मना कर दिया। और गांधी जी के एक भक्त शिष्य अब्दुल गफ्फार खान को पेशावर की सड़कों पर प्रदर्शन करते हुए भीड़ भाड़ वाली कारों और पुलिस की गोलीबारी का सामना करते हुए गिरफ्तार भी कर लिया था। यानी कि कई जगह पर हिंसा भी होती है। तो यहाँ पर अगर आपको लिखना प्रमुख घटनाएं तो वही लिखोगे कि इसमें सभी वर्गों के लोग शामिल थे इस आंदोलन में, इसमें बच्चे बुजुर्ग सभी शामिल थे। इस आंदोलन के दौरान भी बच्चों ने, जो स्टूडेंट्स थे, विद्यार्थी थे, उन्होंने स्कूल और कॉलेजों का बहिष्कार कर दिया था, वकीलों ने कोर्ट का बहिष्कार कर दिया था, लोगों ने विदेशी वस्तुओं का प्रयोग करना बंद कर दिया, लोगों ने खादी पहनना शुरू कर दिया था। तो वो घटनाएं सारी सेम थी, कुछ घटनाएं अलग थी, जैसे नमक कानून, नमक बना करके नमक कानून को तोड़ा गया, ओके, और जो आदिवासी थे उन्होंने वन कानूनों को मानने से मना कर दिया, जो किसान थे उन्होंने टैक्स देने से मना कर दिया। तो ये तीन या चार पॉइंट एक्स्ट्रा हो जाएंगे, बाकी वो सभी सेम ही रहेंगे। उसके बाद जैसे जैसे आंदोलन फैलता गया तो जो ब्रिटिश सरकार थी उन्होंने सख्ती दिखाई। सख्ती दिखाई क्यों? क्योंकि उन्हें लग रहा था कि अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो शायद इस बार उनकी नींव हिल जाएगी। तो कई जगह पर कई सारे लोग हैं वो मारे जाते हैं, जो पुलिस के साथ झड़प होती है। इवन गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया था जब सोलापुर में औद्योगिक कर्मचारियों ने ब्रिटिश शासन का प्रतीक पुलिस चौकियों, नगर पालिका भवन है या जो अदालत थी, रेलवे स्टेशन थे, उन पर भी हमला करना शुरू कर दिया जब ये बात फैली कि गांधी जी को भी अरेस्ट कर लिया गया। तो ये सब कुछ घटनाएं घटित हुई किसमें? सविनय अवज्ञा आंदोलन में। ओके, और यह आंदोलन असहयोग आंदोलन से ज़्यादा बड़ा था। तो यहाँ से एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि असहयोग आंदोलन सविनय अवज्ञा आंदोलन में अंतर बताइए, इनमें डिफरेंस क्या था। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन और असहयोग आंदोलन जो थे उनमें पहला जो अंतर था उद्देश्य में। उद्देश्य क्या था? असहयोग आंदोलन का उद्देश्य था स्वराज की प्राप्ति, यहाँ पर था पूर्ण स्वराज की प्राप्ति। असहयोग आंदोलन में गांधी जी ने कहा था कि हमें सहयोग नहीं करना, यहाँ पे गांधी जी ने कहा था कि हमें कानूनों को तोड़ना है। असहयोग आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी कम थी, यहाँ पर महिलाओं की भागीदारी ज़्यादा थी। असहयोग आंदोलन जो था वो सीमित इलाकों में था, जबकि असहयोग आंदोलन जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था वो देश के हर कोने तक पहुंच चुका था। तो ये बड़े अंतर थे। चार चार अगर अंतर चार यहाँ बताओगे, चार यहाँ लिखोगे तो आपका एक लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन बन जाता है कि दोनों आंदोलनों में अंतर क्या था मुख्य तौर पर। ओके, तो ये जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था ये ज़्यादा प्रभावशाली था, ज़्यादा व्यापक था, लोगों की भागीदारी इसमें ज़्यादा रही थी। तो यहाँ तक हमने देखा कि असहयोग आंदोलन के बाद जो दूसरा बड़ा आंदोलन था वो था सविनय अवज्ञा आंदोलन, जिसके दौरान क्या क्या हुआ। तो ये 1930 से लेकर के 1934 तक चलता, लेकिन ब्रेक ले लेके, कैसे ले लेके वो हम आगे डिस्कस करेंगे। अब 1930 के बाद 1931 में बढ़ते हैं। 1931 में एक महत्वपूर्ण घटना घटित होती है। एक तो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि 1931 में दूसरा गोलमेज सम्मेलन होता है, 1930 में पहला होता है, 1931 में दूसरा होता है, 1932 में तीसरा होता है, वो पहले डिस्कस कर चुके हैं। एक और महत्वपूर्ण घटना घटित हुई थी, वो था गांधी इरविन पैक्ट। पैक्ट का मतलब होता है समझौता, इसको दिल्ली समझौता भी कहते हैं। दिल्ली समझौते के नाम से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि दिल्ली में हुआ था। ओके, और गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच में हुआ था, तो इसलिए गांधी इरविन पैक्ट भी इसको कहा जाता है। तो गांधी और इरविन पैक्ट कब हुआ? 1931 में हुआ। कहाँ पर हुआ? दिल्ली में हुआ। किसके बीच में हुआ? महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच में हुआ। ओके, दो तीन तो पॉइंट्स यहीं से निकल जाते हैं हेडिंग से। महात्मा गांधी ने इस पैक्ट के तहत क्या किया? आंदोलन को रोक दिया, जो समझौता हुआ था। गांधी जी ने इस आंदोलन को बंद कर दिया और इरविन के साथ साथ गांधी इरविन नामक समझौते में प्रवेश कर लिया। यानी कि इस समझौते के तहत गांधी जी इस बात के लिए मान लिए, मान गए कि हम सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस लेते हैं। ओके, और साथ ही साथ गांधी जी इस बात के लिए भी मान गए कि वो सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लेंगे। सेकेंड राउंड टेबल जो गोलमेज सम्मेलन था उसमें भाग लेने के लिए सहमत हो गए। बदले में लॉर्ड इरविन ने राजनीतिक कैदियों को रिहा, जो रिहा करने के लिए सहमत हो गए। यानी कि ये समझौता कब होता है? 1931 में होता है, गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच में होता है। इस समझौते के तहत गांधी जी ने इस आंदोलन को, सविनय अवज्ञा आंदोलन को रोक दिया और दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए राजी हो गए, तैयार हो गए कि चलो भाग ले लेता हूँ। ओके, बदले में लॉर्ड इरविन ने यह वादा किया कि सभी राजनीतिक कैदियों को रिहा कर दिया जाएगा। राजनीतिक कैदी कौन से होते हैं कि जो आंदोलन कर रहे थे, जो सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे, इसलिए उनको गिरफ्तार किया गया था। यानी कि उन्होंने चोर, चोरी या फिर हत्या इस प्रकार के मामले वाले नहीं थे, बल्कि राजनीतिक कारणों से जिनको अरेस्ट किया गया था उनको छोड़ दिया जाएगा। तो ये था गांधी इरविन समझौता, गांधी इरविन पैक्ट। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वन मार्क्स के लिए भी और थ्री मार्क्स के लिए भी। ठीक है, इसी समझौते के बाद गांधी जी तैयार होते हैं कि सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लेते हैं, चलो देखते हैं कि अब तक अंग्रेज हमारी बात मान जाए। हालांकि हुआ ऐसा कुछ नहीं था। उसके बाद 1931 के बाद हम आगे बढ़ते हैं 1932 में। <clears throat> सॉरी, तो यहाँ पर 1932 में हम बढ़ते हैं और 1932 में एक और इम्पोर्टेंट पैक्ट होता है, पूना पैक्ट। पूना पैक्ट 1932 में होता है। कहाँ होता है? पुणे में होता है। किसके बीच में होता है? गांधी जी और जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर है उनके बीच में होता है। ओके, तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने दलितों के लिए अलग निर्वाचकों की मांग की थी। यानी कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर की उस वक्त मांग क्या थी? उनकी मांग ये थी कि एक ही जगह से, जैसे एक सीट है, अभी जो लोकसभा की सीट है या विधानसभा की सीट है, कि वहाँ से दो चुने जाएं, एक तो जनरल चुना जाए और दूसरा चुना जाए दलित। तो ये मांग थी, अलग निर्वाचकों की मांग थी कि एक ही जगह से दो दो सदस्य चुने जाएं। लेकिन ये जो मांग थी, इस मांग को ब्रिटिश सरकार ने तो मांग लिया, यानी कि ब्रिटिश सरकार थी, उन्होंने अंबेडकर की मांग को हाथों हाथ लिया। हाथों हाथ क्यों लिया? क्योंकि अंग्रेजों की नीति तो यही थी, फूट डालो राज करो। उन्हें और क्या चाहिए था? उन्हें तो बैठे बैठा ही मिल रहा था कि पहले तो वो हिंदू मुस्लिम में फूट डाल रहे थे और अब ये था कि चलो एक ही समूह में हम फूट डालते हैं और इससे हमारे लिए शासन करना आसान हो जाएगा। लेकिन गांधी जी ने आमरण अनशन शुरू कर दिया, क्योंकि गांधी जी इस बात के पक्ष में नहीं थे। उनका मानना था कि दलितों के लिए अलग अगर निर्वाचक मंडल की मांग को स्वीकार कर लिया जाता है तो देश की एकता भंग हो जाएगी, कि जो देश का आंदोलन है वो तो कमज़ोर पड़ जाएगा। और ऐसा लग भी रहा था कि कमज़ोर करने की ही नीति थी ब्रिटिश सरकार की। तो इसलिए गांधी जी है वो इस मांग के खिलाफ आमरण अनशन की शुरुआत कर देते हैं। अंत में अंबेडकर ने अंततः गांधी जी के विचार को स्वीकार कर लिया, यानी कि उनकी बात को उन्होंने मान लिया कि हाँ सही है, किसी देश की एकता है या देश का आंदोलन वो कमज़ोर पड़ सकता है। तो इसके कारण 1932 में पूना पैक्ट होता है। हालांकि ये तो मैंने आपको समझाने के लिए बताया, अगर पूना पैक्ट लिखना तो हमें सिर्फ इतना बताना है कि 1932 में पूना पैक्ट होता है, ये गांधी जी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बीच में होता है। इस पूना पैक्ट के तहत क्या होता है कि गांधी जी ने आज़ादी के बाद दलितों को आरक्षण देने का वादा किया। उन्होंने वादा किया कि आज़ादी के बाद दलितों को आरक्षण दिया जाएगा। ओके, और इस पूना पैक्ट के अनुसार जो बी आर अंबेडकर हैं उन्होंने दलितों के लिए अलग से निर्वाचन की मांग को छोड़ दिया। पृथक जो निर्वाचन की मांग थी डॉक्टर बी आर अंबेडकर की, तो उन्होंने ये छोड़ दिया। यानी कि ये समझौता था 1932 में गांधी जी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बीच में हुआ था। गांधी जी ने दलितों को आरक्षण देने का वादा किया, जबकि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने अपनी पृथक निर्वाचन की जो मांग थी उसको छोड़ दिया। ओके, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा जो काफ़ी बार थ्री टू फोर टाइम्स आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो ये हुआ 1932 तक। ओके, यहाँ 1932 तक हम पहुँच चुके हैं। अब हमारा चैप्टर अगर वैसे बात की जाए तो कंप्लीट हो चुका है, क्योंकि 1933 की बात करें तो 1933 में गांधी जी वापस लौट आते हैं सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बाद, और 1932 के लास्ट में आ, आ जाते हैं। तो वापस आने के बाद उन्होंने दोबारा से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कर देते हैं, क्योंकि उन्होंने देखा कि कुछ हुआ ही नहीं था। उन्होंने दोबारा से शुरुआत कर दी, लेकिन लोगों में अब जोश ठंडा हो चुका था और 1934 में आते आते दम तोड़ दिया। 1934 में आते आते ऑटोमेटिक ही ये आंदोलन खत्म हो गया था और गांधी जी को ये आंदोलन वापस लेना पड़ा, क्योंकि वैसे ये खत्म हो चुका था। तो 1933 और 34 में कोई बड़ी घटना घटित नहीं हुई। सिर्फ हमें याद रखना है कि इस आंदोलन को वापस कब लिया गया, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस लिया गया था 1931 में एक बार, उसके बाद दोबारा शुरू किया गया था 1932 में, और 1934 में फाइनली इस आंदोलन का अंत हो जाता है। अब जो हमारे दो क्वेश्चन बनेंगे और दो तीन हमारे टॉपिक बनेंगे जो अब तक हमने पढ़ा उसी के बेस पे। एक तो सविनय अवज्ञा आंदोलन में विभिन्न सामाजिक समूहों ने कैसे भाग लिया, यानी कि अलग-अलग सामाजिक समूहों ने भाग लिया तो उनके क्या उद्देश्य थे, क्या उनकी आशाएं थी कि ये हमें मिलेगा। तो एक तो हमारे ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन में अलग-अलग समुदायों ने भाग लिया, जैसे जो धनिक किसान समुदाय थे उन्होंने भाग लिया था इसमें बढ़ चढ़ के। उनकी क्या उम्मीदें थी कि वे व्यापारी मंदी, जो व्यापार की मंदी थी, गिरती हुई कीमतों के कारण बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। यानी जो आर्थिक महामंदी चल रही थी तो उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित ये बड़े किसान हुए थे, यानी फसलों की कीमतें गिर चुकी थी, व्यापार में मंदी आ चुकी थी और जैसे जैसे उनकी आय गायब हुई तो उनके लिए करों का भुगतान करना भी असंभव हो गया। इसलिए अमीर किसान थे उस सविनय अवज्ञा आंदोलन में बड़े जोर शोर से कूद पड़े थे। ओके, तो ये शामिल हुए थे। दूसरे शामिल हुए थे इसमें गरीब किसान। अब गरीब किसान क्यों शामिल हुए थे कि जैसे जैसे महामंदी जारी रही, आय घटती गई और छोटे जो किसान थे उनके लिए भी करों का भुगतान करना मुश्किल हो गया। वे चाहते थे कि जमींदारों को लगान देना न देना पड़े, लगान न वसूले। इसके लिए उन्हें उम्मीद थी कि अगर गांधी जी का साथ दिया, कांग्रेस पार्टी का साथ दिया, तो हो सकता है उनकी समस्या का समाधान हो जाए। इसलिए वो भी जोश में इस आंदोलन में शामिल होते हैं। ओके, तो दो समुदाय हो गए, बड़े किसान और छोटे किसान। उसके साथ साथ जो उद्योगपति थे उन्होंने भी बढ़ चढ़ कर पहली बार इस आंदोलन में भाग लिया था, क्योंकि ऐसे आंदोलन में उनकी भागीदारी कम रही थी।
वे विदेशी वस्तु के आयात के खिलाफ सुरक्षा चाहते थे, यानी कि उनकी बड़ी मांग थी कि विदेशी जो वस्तुएं आ रही है उनके खिलाफ सुरक्षा हो, कि उनके ऊपर थोड़ी रोक लगे या टैक्स लगाया जाए ताकि उनका व्यापार है वो आगे बढ़े। क्योंकि 1914 से 18 के बीच में जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, व्यापार बंद हो चुका था, तो इनको बड़ा लाभ हुआ था। इन्हें लगता था कि अगर ऐसा ही कुछ हो तो दोबारा लाभ होगा, और कैसे हो सकता है, अगर गांधी जी का ये आंदोलन कामयाब हो जाए तो हो सकता है अंग्रेजों को कुछ मांगे माननी पड़े। तो इसलिए वो अपने हितों की सुरक्षा करने के लिए इस आंदोलन में कूद पड़ते हैं। उन्होंने इसके लिए उन्नीस सौ सत्ताईस में फेडरेशन, भारतीय औद्योगिक और वाणिज्यिक कांग्रेस और भारतीय वाणिज्यिक मंडल और फेडरेशन फिक्की की स्थापना भी की थी। ये इंपॉर्टेंट वन मार्क्स का क्वेश्चन है। फिक्की का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ था। तो यहाँ पर तीसरा जो वर्ग जिसने सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लिया वो था व्यापारी वर्ग, उद्योगपति वर्ग। और क्या चाहते थे? वो चाहते थे करों में कमी और उनके व्यापार की सुरक्षा। उसके बाद औद्योगिक श्रमिक थे, उन्होंने भी इसमें भाग लिया था इस आंदोलन में। उन्होंने क्यों भाग लिया? तो औद्योगिक श्रमिक थे, उन्होंने भाग लिया, लेकिन उन्होंने गांधीवादी कार्यक्रम को चुनिंदा को ही अपनाया, यानी कि जो उनके फायदे का था उसको उन्होंने कहा यस, बाकी को कहा नो। जैसे उन्होंने कहा विदेशी सामानों का बहिष्कार करना, तो उन्हें लगा कि हम तो औद्योगिक श्रमिक हैं, हमारी इनकम तब बढ़ेगी जब वहाँ से प्रोडक्शन बढ़ेगा। उन्होंने कम मजदूरी की मांग को उठाया, उन्होंने खराब जो कामकाजी परिस्थितियाँ थी उनके खिलाफ प्रदर्शन किया, यानी कि उन्होंने उन चुनिंदा मुद्दों को उठाया जो उनके लिए फ़ायदेमंद थे। उसके साथ साथ इस आंदोलन में महिलाओं की भी भागीदारी यही थी, यानी कि ये हमारा फाइव मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है कि विभिन्न वर्गों की भागीदारी कैसे रही या उनकी क्या उम्मीदें थी इस आंदोलन से। तो पांचवां समूह था महिलाओं का। गांधी जी के नमक मार्च के दौरान हजारों महिलाएं विरोध विरोध मार्च में भाग लेने और नमक का निर्माण करने, विदेशी कपड़े और शराब की दुकानों को जलाने के लिए, ओके, उनको बंद करने के लिए अपने घरों से निकली थी। कई जेल भी गई थी इस दौरान। और शहरी क्षेत्रों में जो महिलाएं थी वो उच्च जाति के परिवारों से थी, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में अमीर किसान परिवारों से थी, क्योंकि उस वक्त जो पढ़ी लिखी महिलाएं थी वो इन्हीं परिवारों से आती थी। तो महिलाओं की भागीदारी पहली बार देखा कि महिलाएं सड़कों पर उतर आई थी। और उस वक्त गांधी जी ने एक जगह कहा भी था कि जिस दिन महिलाएं सड़कों पर उतर आएगी उस दिन हम आज़ादी लेकर रहेंगे। और ये सब कुछ इस सविनय अवज्ञा आंदोलन में देखा गया था। ओके, तो ये था कि कैसे अलग-अलग समुदायों की उम्मीदें थी सविनय अवज्ञा आंदोलन से। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन की और इसकी कमियों की। <clears throat> यानी कि सविनय अवज्ञा आंदोलन था, उसकी सीमाएं क्या थी? इसकी दो कमियां थी। ओके, उससे यूं कह सकते हैं कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कुछ और बड़ा हो सकता था, शायद इसके परिणाम थोड़े और बेहतर हो सकते थे, लेकिन दो कमियां रही थी, यानी दो समुदाय थे उनकी भागीदारी कम रही थी। ये नहीं कि भागीदारी नहीं रही थी, उनकी भागीदारी थोड़ी कम रही थी, उसके अपने कारण थे। पहला है दलित समुदाय।
तो लंबे समय तक, इसको मैं पूरी कहानी आपको बता रहा हूं ताकि समझ में आ जाए कि भागीदारी कम क्यों रही थी NCERT के अकॉर्डिंग। तो लंबे समय तक कांग्रेस ने दलितों की उपेक्षा की थी, यानी कि कांग्रेस पार्टी है उससे दलित लंबे समय तक ज़्यादा जुड़े हुए नहीं थे और कांग्रेस ने भी ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था। लेकिन गांधी जी ने घोषणा की कि जब तक छुआछूत को समाप्त नहीं किया गया तो स्वराज 100 साल तक नहीं आएगा। गांधी जी को लगता था कि जब तक हम खुद ही कमज़ोर हैं तब तक हम कैसे अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष कर पाएंगे। सबसे ज़्यादा पहले ज़रूरी है कि हम अपनी कमियों को दूर करें, जो भी हमारे में कमियां हैं उनको दूर की जाए। तो उन्होंने जोर दिया कि जब तक इस छुआछूत को ख़त्म नहीं किया जाएगा तब तक आज़ादी के बारे में हम सोच ही नहीं सकते। उन्होंने अछूतों के लिए हरिजन या भगवान के बच्चे नाम दिया। हरिजन मतलब ईश्वर के जन, ईश्वर के बच्चे नाम दिया। और उन्होंने उनके मंदिरों में प्रवेश, सार्वजनिक कुओं, टैंकों, सड़कों, स्कूलों में प्रवेश के लिए सत्याग्रह का आयोजन किया। कुछ हिस्सों में जो छुआछूत का उस वक्त एक कुरीति थी उसके खिलाफ गांधी जी डटे हुए और उन्होंने लोगों को जागरूक किया और उन्होंने खुद भी संघर्ष किया ताकि इस जो कुरीति थी उसको समाप्त किया जा सके। उन्होंने स्वयं भी भंगी मतलब सफाई कर्मियों के कार्य की प्रतिष्ठा के लिए उन्होंने शौचालयों की सफाई की, यानी कि गांधी जी ने कि कोई भी कर्म से, अपने कार्य से छोटा या बड़ा होता है, जन्म से कोई छोटा या बड़ा नहीं होता। इस बात को समझाने के लिए उन्होंने क्या किया कि शौचालयों की सफाई की, उच्च जातियों को अपना हृदय बदलने और छुआछूत के पाप को छोड़ने के लिए तैयार किया। तो गांधी जी आगे आए जिन्होंने इस सामाजिक बुराई को दूर करने का प्रयास किया और सफलता में मिली। अगर हम कहें कि देश में जो बदलाव आया तो उसका बड़ा क्रेडिट उस वक्त जाता है वो गांधी जी को जाता है, क्योंकि उन्होंने खुद वो कार्य किए और इससे जो लोग थे जिनकी सोच थी, क्योंकि उस वक्त शिक्षा इतनी अधिक नहीं थी तो लोगों की सोच को बदलना काफ़ी मुश्किल था, लेकिन गांधी जी ने वो करके दिखाया। तो ये सब कुछ चल रहा था, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये था कि कांग्रेस पार्टी थी उसकी दूरी बनी हुई थी किससे, दलितों के साथ। दलित नेताओं ने खुद को संघों में संगठित करना शुरू कर दिया। उस वक्त शैक्षणिक संस्थानों में आरक्षित सीटों की मांग करनी शुरू कर दी और एक अलग मतदाता जो विधायी परिषदों के लिए दलित सदस्यों का चुनाव करे, यानी कि अलग निर्वाचन की मांग करनी शुरू कर दी। इस प्रकार के कुछ उस वक्त संगठन भी बन गए थे। किससे पहले? सविनय अवज्ञा आंदोलन से पहले। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन में दलित भागीदारी सीमित रही थी। किन की? महाराष्ट्र और नागपुर इलाकों में खासतौर पे, जहां पर इस प्रकार के संगठन थे। उन्होंने कहा कि ये कांग्रेस पार्टी का आंदोलन है, हमारा आंदोलन नहीं है, जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होती हम इस आंदोलन में भाग नहीं लेंगे। तो यहाँ पर ये कह सकते हैं कि एक सीमा ये रही कि महाराष्ट्र के इलाके में, नागपुर के इलाके में जहाँ इस प्रकार के संगठन जो ज़्यादा मजबूत थे, वहाँ पर दलितों की भागीदारी है इस आंदोलन में कम रही, जो पहली सीमा रही है, पहली कमी रही है सविनय अवज्ञा आंदोलन की। अदरवाइज सविनय अवज्ञा आंदोलन और भी ज़्यादा बड़े लेवल का हो सकता था। उसके बाद दूसरा जो समूह है जिनकी भागीदारी थोड़ी कम रही, कम रही वो थी वो था मुस्लिम समुदाय। इसका कारण ये रहा है कि मुस्लिम लीग और कांग्रेस पार्टी जो दो राजनीतिक दल थे, तो उसमें मुस्लिम लीग के जो समर्थक थे उनकी भागीदारी कम रही, क्योंकि उस वक्त उनको लगा कि ये आंदोलन है वो सिर्फ कांग्रेस पार्टी का आंदोलन है। तो चलिए देखते हैं इसका कारण क्या था। यहाँ से हम असहयोग आंदोलन से थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं कि असहयोग और खिलाफत आंदोलन के पतन के बाद, यानी कि असहयोग और खिलाफत आंदोलन के अंत के बाद मुसलमानों का एक बड़ा वर्ग कांग्रेस से अलग थलग पड़ गया, क्योंकि वो जो वर्ग था वो मुस्लिम लीग के करीब जा चुका था। और 1900 इसका एक और कारण ये भी था कि 1920 के दशक में कांग्रेस हिंदू महासभा जैसे जो हिंदू धार्मिक राष्ट्रवादी समूह थे उनके साथ ज़्यादा जुड़ी हुई थी, ऐसा भी लग रहा था। तो इसलिए जो मुस्लिम समुदाय का एक बड़ा वर्ग था वो कांग्रेस पार्टी से अलग हो गया। उन्हें लगा कि ये हिंदूवादी पार्टी बनती जा रही है। जैसे ही हिंदू और मुस्लिमों के बीच में संबंध खराब हुए, प्रत्येक समुदाय ने उग्रवाद के साथ साथ धार्मिक जुलूसों का आयोजन करना शुरू कर दिया। जैसा मैंने बताया कि शिक्षा उस वक्त नहीं थी, तो इस प्रकार की चीज़ों को डील करना ज़्यादा मुश्किल था। तो जिसमें अलग अलग शहरों में कई जगह पर सांप्रदायिक दंगे भी हुए, संघर्ष भी हुए। इससे माहौल और ज़्यादा खराब हो गया आपस में कि कांग्रेस पार्टी और मुस्लिम लीग के जो संबंध थे वो बिगड़ गए। जब कांग्रेस पार्टी और मुस्लिम लीग ने हालांकि देश की आज़ादी के लिए फिर से गठजोड़ बनाने के प्रयास किए, यानी कि एक साथ आने के प्रयास किए, बातचीत भी चली कि हम मिल करके देश की एकता को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर मोहम्मद अली जिन्ना, उन्होंने अलग निर्वाचनों की मांग को छोड़ने के लिए भी तैयार हो गए थे और उन्होंने इस बात के लिए सहमत हो गए थे कि मुस्लिम समुदाय को केंद्रीय विधानसभा में आरक्षित सीटें दे दी जाए, तो उनको ये आश्वासन भी दे दिया गया था। लेकिन ये बातचीत सिरे नहीं चढ़ पाती है। इसका कारण ये था कि 1928 में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में इस मुद्दे को हल करने की जो प्रयास किए गए थे वो सारी उम्मीदें वो पानी में मिल गई। इसका कारण ये था कि हिंदू महासभा के जो एम आर जयकर थे उन्होंने इन समझौतों का कड़ा विरोध किया। तो इसके कारण जब सविनय अवज्ञा आंदोलन होता है तो मुस्लिम समुदाय का एक बड़ा तबका, बड़ा तबका कौन सा, जो मुस्लिम लीग से जुड़ा था, वो इस आवाज़ के आह्वान का जवाब नहीं दे पाए, यानी कि वो इस आंदोलन से दूर रहा था। तो यहाँ पर हमने देखा कि दो समुदाय थे जिनकी सविनय अवज्ञा आंदोलन से दूरी रही, हालांकि पूरे समुदाय की नहीं, कुछ हद तक दूरी रही। तो वो थी पहला जो दलित समुदाय था, विशेष तौर पर महाराष्ट्र में और नागपुर इलाके में, और मुस्लिम समुदाय में से केवल वही जो मुस्लिम लीग के समर्थक थे। हालांकि बाकी इलाकों में दोनों ही समुदायों की भागीदारी वो अच्छी खासी रही थी। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट आपके NCERT में टॉपिक दिया गया है कि जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था उसकी सीमाएं क्या थी। यह आपके एग्जाम में भी दो बार पूछा जा चुका है बोर्ड एग्जाम में। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं।
और बात करते हैं इस चैप्टर के लास्ट क्वेश्चन की, जो इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट में से एक, जो वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन होते हैं उस टाइप का क्वेश्चन है कि भारत में जो राष्ट्रवाद की भावना थी, देश की एकता की भावना थी, वो पूरे जोर से उस वक्त उभार ले रही थी। तो इसके उभार के कारण क्या थे, यानी हमारे देश में जो सामूहिकता की भावना कैसे विकसित हुई, क्योंकि उस वक्त ऐसा नहीं था कि शिक्षा भी नहीं थी, उस वक्त कोई इलेक्ट्रॉनिक माध्यम नहीं थे, ट्विटर नहीं था, व्हाट्सएप नहीं था, फेसबुक नहीं था, फिर भी गजब की एकता थी। तो उसके पीछे कारण क्या थे कि लोगों में ये एकता कैसे स्थापित हुई, या ऐसे भी कह सकते हैं कि भारत में राष्ट्रवाद के विकास को किन कारकों ने प्रभावित किया, या भारत में राष्ट्रवाद के विकास के क्या कारण थे। तो पूरे चैप्टर में हम यही पढ़ रहे हैं ना, राष्ट्रवाद का विकास। तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि भारत में राष्ट्रवाद के विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन से थे। तो चलिए देखते हैं कौन से कारक थे जिन्होंने भारतीय लोगों को जोड़ा, जिसमें भारतीय लोग एकजुट हो गए। तो सबसे पहला जो कारक है वो है भारत माता की छवि। भारत माता की छवि ये सबसे पहले बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने बनाई थी। उसके बाद अवनींद्रनाथ टैगोर ने भारत माता की सबसे प्रसिद्ध छवि बनाई थी जिसमें बेड़ी में जकड़ा हुआ दिखाया था। तो उस वक्त क्योंकि इंटरनेट नहीं था, उस वक्त ऐसा पैसे या प्रिंट भी इतना पॉपुलर नहीं था कि लोगों के पास आसानी से मिल जाए, लेकिन जब भारत माता की छवि बनाई गई और उसको बेड़ियों से जकड़ा हुआ दिखाया गया तो लोगों में एक तरीके से जुड़ाव महसूस हुआ कि ये हमारा देश है, हम सब का देश है जो बेड़ियों में जकड़ा हुआ है और हमें इन बेड़ियों को तोड़ना है और ये बेड़ियां हैं अंग्रेज। तो भारत माता की छवि ने लोगों को भारत से, हमारे देश से जोड़ा और लोगों को आपस में जोड़ा। तो ये सबसे बड़ा परिवर्तन था। जैसे हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा या हमने फर्स्ट चैप्टर में भी पढ़ा है कि जर्मेनिया, जर्मनी में, इसी तरीके से फ्रांस में मारियान की जो तस्वीर थी, उन्होंने वहाँ के लोगों को जोड़ा कि ये हमारा देश है। ऐसी भारत माता की तस्वीर ने भारतीय लोगों में एकता स्थापित की। उसके बाद दूसरा जो कारक था वो था वंदे मातरम। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने 1870 के दशक में वंदे मातरम लिखा, ओके, और इसको उनके उपन्यास आनंद मठ में शामिल किया गया। तो व्यापक रूप में चाहे वो बंगाल हो, चाहे वो राष्ट्रीय आंदोलन हो, चाहे वो स्वदेशी आंदोलन हो, उसमें वंदे मातरम को गाया जाने लग गया। वंदे मातरम देश की आज़ादी का प्रतीक बन गया। वंदे मातरम को जब भी गाते थे लोगों में जोश भर जाता था कि हाँ, लोग मरने मिटने के लिए तैयार हो जाते थे। तो ये भी एक महत्वपूर्ण कारक सिद्ध हुआ वंदे मातरम, जिन्होंने देश के लोगों को जोड़ा, देश के लोगों में जोश भरा। और वंदे मातरम का मतलब उस वक्त था आज़ादी का प्रतीक। वंदे मातरम का मतलब था अंग्रेजों को भगाना, ओके। तो दूसरा कारक था वो था वंदे मातरम, जिन्होंने देश के लोगों को एकजुट किया और देश के लोगों को मोटिवेट किया अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष करने के लिए।
उसके बाद तीसरा कारक था लोक कथाओं का पुनर्जीवित करना। ओके, उस वक्त एक नया ट्रेंड चला था कि जो लोक कथाएं थी, पुरानी कथाएं थी, उनको दोबारा से लिखा गया। जैसे रविंद्रनाथ टैगोर ने खुद गाथा गीत, नर्सरी कविता या मिथकों को इकट्ठा करना शुरू कर दिया जो सुनी सुनाई बातें थी। ऐसे ही मद्रास में नताशा शास्त्री ने तमिल लोक कथाओं को the folklore of southern India एक विशाल चार खंड संग्रह प्रकाशित हुए थे। तो उस वक्त जो प्राचीन कहानियां थी उनको प्रकाशित किया गया दोबारा से। जब प्रकाशित किया तो उन कहानियों के द्वारा पता चला कि भारतीय लोग कितने बहादुर थे, किस तरीके से उन्होंने विदेशी शक्तियों का सामना किया था। तो इससे भी लोगों में जोश भरा कि अगर पहले कर सकते हैं तो अब क्यों नहीं। ओके, तो इसके द्वारा भी लोगों में जोश भरा गया और उन लोक कथाओं में लोगों को मोटिवेट किया गया था कि हम अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष कर सकते हैं और हमें करना होगा। तो इन्होंने भी एक बड़ा योगदान दिया जिससे कि भारतीय लोग हैं वो एकजुट हो पाए। इसके साथ साथ तिरंगा झंडा, इसने भी एक तरीके से लोगों को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया। तो बंगाल में स्वदेशी आंदोलन के दौरान एक तिरंगा झंडा बनाया गया था सबसे पहले, जो लाल, हरे और पीले रंग का था। ओके, उसके बाद 1921 में गांधी जी ने स्वराज ध्वज जो डिजाइन किया था, इसमें भी तीन ही रंग थे, लाल, हरा और सफ़ेद था। इसके केंद्र में एक चरखा था जो स्वयं सहायता का प्रतीक था कि हमें खुद को स्वावलंबी बनना है, खुद के दम पर हमें आगे बढ़ना है। ये जो झंडा था, तिरंगा झंडा था, इसमें जब भी आंदोलन हुआ, जब भी मार्च हुआ अंग्रेजों के खिलाफ, उसमें आगे पकड़ करके आगे बढ़ना था, वो आज़ादी का प्रतीक था। तिरंगे झंडे को लहराना एक जोश का प्रतीक था। तिरंगा झंडा हमारी शान का प्रतीक था। तिरंगा झंडा भारत माता का प्रतीक था। तिरंगा झंडा आज़ादी का प्रतीक था। तिरंगा झंडा अंग्रेजों की खिलाफत का प्रतीक था। तो तिरंगे झंडे ने भी लोगों को मोटिवेट किया, एकजुट किया। जहां पर भी तिरंगा झंडा दिखाई देता था, एक तरीके से आप जो अपनेपन का भाव था वो पैदा हुआ। तो चाहे वो देश का कोई भी हिस्सा हो, कोई भी कोना हो, वहां पर तिरंगे झंडे को लहराया गया। इसका मतलब था कि वो एकजुट हैं अंग्रेजों के खिलाफ। तो यहाँ पर तिरंगे झंडे ने भी भारतीय लोगों को जोड़ा, चाहे वो किसी भी भाषा संस्कृति को बोलने वाले ही क्यों ना हो। उसके बाद पांचवा जो कारक था जिन्होंने देश के लोगों को जोड़ा, वो था इतिहास की व्याख्या। इस दौरान कई भाषाओं में भारतीय जो ऐतिहासिक पुस्तकें थी उनका अनुवाद किया गया। और जब अनुवाद किया गया तो कई सारी चीज़ें निकल के सामने आई कि हमारा जो देश था वो कला में, वास्तुकला में, विज्ञान में, गणित में, धर्म में, संस्कृति में, कानून में, दर्शन में, शिल्प में, व्यापार में कहीं आगे था, सोने की चिड़िया था। तो जो अंग्रेजों ने अपनी अंग्रेजी भाषा के द्वारा हमको ये सिखाया था कि हम तो गंवार है, हम तो कुछ भी नहीं कर सकते, हमें शासन चलाना नहीं आता, तो लोगों ने मानना शुरू कर दिया था। उस मानने वाले मिथक को तोड़ दिया जो इतिहास की व्याख्या ने बताया कि किस तरीके से हमने विदेशियों का सामना किया था, किस तरीके से हम विश्वगुरु हुआ करते थे, तो इससे भी भारतीय लोगों में एक भावना पैदा हुई कि हाँ, हम गंवार नहीं है, हम विश्वगुरु थे, अब भी हैं और अब भी हम लीड कर सकते हैं। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट घटना थी कि इतिहास की जब पुनर्व्याख्या की गई इस दो इस समय के दौरान, तो इससे भी लोग जागरूक हुए अपनी संस्कृति के प्रति, दोबारा से वो अपने गौरव को हासिल करने के लिए एक आगे बढ़ने के लिए तैयार हो गए। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे कारक हैं जो हम लिख सकते हैं, जैसे फ्रांसीसी क्रांति है, इसने भी भारतीय आंदोलन को प्रभावित किया। फ्रांसीसी क्रांति ने हमें नए विचार दिए, स्वतंत्रता का विचार दिया, समानता का विचार दिया, भाईचारे का विचार दिया, एकता का विचार दिया। तो उससे भी हम सब भारतीय और भारतीय नेताएं जो नेता थे विशेष तौर पर, वो प्रभावित हुए कि ऐसा अगर फ्रांस में हो सकता तो हमारे यहाँ पर भी हो सकता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है, इसका भी अतुलनीय योगदान रहा, क्योंकि ये एकमात्र उस वक्त दल था जिसने भारतीय लोगों को जोड़ा, एक लक्ष्य दिया, एक मिशन दिया, एक टारगेट दिया, योजना बनाई। तो ये दल का भी एक बड़ा योगदान रहा जिन्होंने भारतीय लोगों में एकता स्थापित की। ओके, उसके साथ साथ गांधी जी आदि जो भारतीय नेता थे, विशेष तौर पर गांधी जी, इसके अलावा बाकी जितने भी नेता थे उनका भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा योगदान रहा जिन्होंने भारतीय लोगों को एकजुट किया उस दौर में जिस दौर में किसी भी प्रकार के इस प्रकार के संसाधन नहीं थे जिससे कि लोगों के साथ जुड़ा जा सके। ओके, तो गांधी जी और अन्य भारतीय जो लोग थे, उन्होंने, भारतीय जो नेता थे, उन्होंने राष्ट्रवाद के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया। इसके साथ साथ रेलवे का विकास है, ये आप अलग से पॉइंट्स में भी लिख सकते हो अगर आपका जब लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आए तो। रेलवे के विकास है, इन्होंने भी देश की आज़ादी के उस आंदोलन में राष्ट्रवाद के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया, क्योंकि रेलवे के द्वारा लोग एक कोने से दूसरे कोने पे जा पाए। और जब एक कोने से दूसरे कोने पे गए तो उन्होंने समझा कि जो ब्रिटिश सरकार है उनकी नीति चाहे किसी भी कोने में एक जैसी है, शोषणवादी है, सबके बुरे हालात है, क्यों है, अंग्रेजों के कारण है। तो भारतीयों में एकता स्थापित हुई, एक दूसरे के दुख दर्द को समझा। ऐसी अंग्रेजी भाषा, शुरुआत तो अंग्रेजों ने अपने फायदे के लिए की थी, लेकिन अंग्रेजी भाषा एक माध्यम बन गया जिसे हम दक्षिण भारतीय, उत्तरी भारतीय, पूर्वी भारतीय, पश्चिमी भारतीय आपस में बातचीत कर पाए, आपस में एक दूसरे को समझ पाए। तो इसने भी Bharat में राष्ट्रवाद के विकास में एक महत्वपूर्ण योगदान दिया था। इसी तरीके से समाचार पत्र पत्रिकाएं महत्वपूर्ण योगदान रहा, क्योंकि इन्हीं के द्वारा जो अंग्रेजी सरकार की नीतियां थी उनकी आलोचना की जाती थी और साथ ही साथ लोगों को बताया जाता था किस तरीके से शोषण किया जा रहा है। भारतीय जो नेता थे वो लेख लिखते थे, इन्हीं के द्वारा उनके विचार थे आम जन तक पहुंचते थे। तो ये बहुत सारे कारक होते हैं, 10 से 12 कारक हो गए जिन्होंने Bharat में राष्ट्रवाद के विकास में योगदान दिया। इनमें से आप 6-7 कारक हैं वो अच्छे से तैयार कर लोगे, क्योंकि ये इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से भी सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, तो ये था हमारा चैप्टर जहां पर हमने एक सफ़र को तय किया 1915 से 1915 से 1934 के बीच में हमारे देश में क्या-क्या हुआ। जो भी चैप्टर हमने ये डिस्कस किया है NCERT में से सब कुछ सारे टॉपिक हमने डिस्कस कर लिए हैं। अगर आप इनके नोट्स अच्छे से लिख लेते हो तो आपको कुछ भी एक्स्ट्रा करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
उम्मीद करता हूँ ये जो सफ़र है, ये जो चैप्टर आपको बेहतर तरीके से समझ में आया होगा। अगर आपको ये एपिसोड अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और हाँ, जब भी आप छोटा सा कमेंट करते हो तो हमें मोटिवेशन मिलता है, अच्छा लगता है कि हम जिनके लिए चैप्टर बना रहे हैं वहाँ तक ये पहुँच रहा है। इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Bharat me Rastravad के, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में हम डिस्कस कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप प्लेलिस्ट में जाइए, class tenth S S T most important question में आपको मिलेगा, या आई टैब में ऊपर की तरफ आई बटन है वहाँ पर भी लिंक दिया गया है, वहाँ क्लिक कीजिए और अभी आप देख सकते हैं कि कौन से क्वेश्चन हैं वन मार्क्स के, थ्री मार्क्स के, फाइव मार्क्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले, जिनको हमें अच्छे से प्रिपेयर करना है। आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।